हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप लोग icici bank का फास्टैग को क्लोज कैसे कर सकते हैं, बंद कैसे कर सकते हैं। ऐसे तो icici bank का फास्टैग अच्छा होता है, आप लोग इसका उपयोग कर सकते हैं, बट किसी तरीके का अगर आप लोग को प्रॉब्लम आ रहा है तो आप लोग इसे क्लोज कर सकते हैं, परमानेंटली बंद कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप के गूगल को खोल लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपल लिख के सर्च करना है icici bank fastag. इस तरीके से आप लोग को icici bank fastag लिख के सर्च करना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को पहला वेबसाइट दिखाता है फास्टैग पे हाईवे टोल ऑनलाइन, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक कीजिएगा इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस खुलेगा। इसी वेबसाइट से पूरा काम होता है। और उसके बाद यहाँ पर आप लोग को क्लोज करने के लिए फास्टैग को यहाँ पर आपको ऑप्शन आता है एग्जिस्टिंग कस्टमर का, आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग के सामने नया पेज खुलेगा। उसके बाद दो ऑप्शन आता है, इंडिविजुअल लॉगिन का, कॉर्पोरेट लॉगिन का। तो आप लोग देख लीजिएगा आपका कौन सा वाला है। अगर आप लोग का अपना गाड़ी का है तो आप लोग का इंडिविजुअल ही होगा, तो इंडिविजुअल पे क्लिक कीजिए। दो ऑप्शन आता है, आप लोग यूजर नेम से लॉगिन कर सकते हैं, मोबाइल नंबर से लॉगिन कर सकते हैं। तो सिंपल आपको मोबाइल नंबर वाले पे क्लिक करना है, पेज रिफ्रेश होगा। उसके बाद इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। एंड now यहाँ पर आप लोग को अब रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना है, जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा icici bank के फास्टैग से वो डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये जो कैप्चा दिख रहा है ये वाला आपको इसमें डाल देना है। अगर आपको समझ नहीं आता है तो इस पर क्लिक करके आप लोग रिफ्रेश कर लीजिएगा, नया वाला आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको कैप्चा डाल देना है। उसके बाद आपको simple request request for OTP पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल फ़ोन पर जो मोबाइल नंबर यहाँ दिए हैं उस मोबाइल फ़ोन पर ओटीपी भेजा जाता है, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद आपको सिंपल लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग लॉगिन पे क्लिक कर दीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पर आप लोगों को मल्टीपल ऑप्शन आता है। तो ऊपर में आपका देख सकते हैं, यहाँ पर आपका पूरा डिटेल आ जाता है। इसमें आपका पूरा डिटेल रहता है, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन रहता है, गाड़ी का पूरा डिटेल रहता है। आपको क्लोज करने के लिए ऊपर एक ऑप्शन आता है क्लोज account का, आपको क्लोज account पे क्लिक करना है। क्लोज account पे क्लिक करने के बाद इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पर आप लोग का जो फास्टैग होगा वो यहाँ पर आपका आ जाएगा। इससे आपको टिक मार्क करके सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग रीजन डाल सकते हैं। आप लोग यहाँ पर ये जो फास्टैग क्यों क्लोज करना चाहते हैं ये रीजन आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं, आपका मन होगा, नहीं तो छोड़ भी सकते हैं। तो उसके बाद नीचे आपको आना है, नीचे में आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको अपलोड करना पड़ रहा है, आप अपलोड करना पड़ेगा, जिसमें आप लोग का पहले तो नाम डालना पड़ेगा, जिसके नाम से फास्टैग है उसका नाम डालना है, फुल नेम डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक आईडी प्रूफ सेलेक्ट कर लेना है, जिसमें आप लोग driving licence, Aadhaar card, voter card, PAN card कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद उस आईडी प्रूफ को यहाँ पर आपको अपलोड करना पड़ेगा, फाइल को अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपके पास कोई अदर डॉक्यूमेंट है तो वो भी अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो इसे छोड़ सकते हैं। यहाँ पर आप लोग को एक पासबुक, जो आपका बैंक पासबुक होगा या आपका कैंसिल चेक होगा, वो यहाँ से आपको अपलोड कर देना है। आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में स्कैन करके आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है, कंप्रेस करके। उसके बाद नीचे में आपको बैंक डिटेल डालना पड़ेगा, जिसमें आपका पैसा जाएगा, जो आपका पैसा होगा यहाँ पर फास्टैग में, उस पैसा को तो आपको रिफंड भी लेना है। तो वहाँ पर आप लोग को डिटेल डालना पड़ेगा आपको, जो सिक्योरिटी वगैरह आपका जो अमाउंट रहता है वो सभी आप लोग अमाउंट यहाँ से आप लोग ले सकते हैं। जिस बैंक account पे आप लोग लेना चाहते हैं उसका डिटेल डालिएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको बैंक का नाम डालना है, जो आपका बैंक है, स्टेट बैंक और icici bank, जो भी बैंक आपका होगा वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। उसके बाद ब्रांच का नाम डालना है, यहाँ पर आपको account नंबर यहाँ पर डालना है, फिर से आपको account नंबर डालना है और जिसके नाम से account है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। जिसके नाम से फास्टैग होगा उसी का account दीजिएगा तो अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर आपको account होल्डर का नाम डाल देना है। उसके बाद आपको I F S C code डाल देना है यहाँ पर, ये पूरा आपको डिटेल भर देना है। उसके बाद नीचे में आपको account टाइप का ऑप्शन आता है, पूरा डिटेल भरने के बाद I F C code भरने के बाद account टाइप का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पर आप लोग को account टाइप में यहाँ पर आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है, सेविंग account है कि करंट account है, ऐसे लगभग का सेविंग account ही होता है, आप लोग अपने अनुसार सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सिंपल क्लोज पे क्लिक करना है, बस इतना ही आपको भरना है, अच्छे तरीके से भर लेना है, डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है, सिंपल क्लोज पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लोज पे क्लिक कर दीजिएगा उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग का आ जाएगा कि आप लोग का account जो है क्लोज करने के लिए रिक्वेस्ट डाला जा चुका है। और आप लोग का देख सकते हैं लिखा है आप लोग का बारह दिन के अंदर अंदर आप लोग का ये जो फास्टैग account क्लोज कर दिया जाएगा। और जो आप लोग का पैसा यहाँ पर आप लोग का बचा है वो है यहाँ पर आप लोग का, वो पैसा आप जो बैंक account डाले हैं उसमें आप लोग का ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग icici bank का आप लोग फास्टैग को क्लोज कर सकते हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो आज की इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।